मल्टीप्लाई 65 टाइम्स one. हमें कहा गया है कि हमको 65 को 65 को one से हमको मल्टीप्लाई करना है, मल्टीप्लाई, जिसको एक्चुअली हमने यहाँ पे इस डॉट से शो कर दिया है। अब 65 टाइम्स one का मतलब हुआ कि 65 को एक ही बार ऐड करो खुद से, यानी कि ये 65 के ही बराबर आ जाएगा यहाँ पे 65। अब आप इसे 65 टाइम्स one कह लें या फिर आप इसे one टाइम्स 65 कह दें, one टाइम्स 65, मुझे नहीं लगता कि कुछ फर्क पड़ेगा, क्योंकि इसका मतलब हुआ कि one को खुद में 65 बार ऐड कर दो, तो वो करने पे भी हमारा फाइनल रिजल्ट क्या होगा, 65 ही हो जाएगा। और एक्चुअली ये 65 के लिए नहीं, आप यहाँ पे कोई भी नंबर रख लें, यहाँ पे हम अगर कोई भी नंबर रख दें और इसको अगर हम लोग one से मल्टीप्लाई कर दें तो यहाँ पे जो भी नंबर आप रखेंगे वो सेम नंबर यहाँ पे आ जाएगा, सेम नंबर हमको यहाँ पे मिल जाएगा। जैसे कि यहाँ पे अगर आप रख दें, मान लेते हैं कुछ 37, तो ये भी 37 हो जाएगा। इसकी जगह मान लेते हैं हम कुछ रख देते हैं यहाँ पे से 42, तो 42 टाइम्स one फिर से 42 हो जाएगा। कुछ भी आप यहाँ पे रख लीजिए, कुछ भी नंबर आप यहाँ पे रख लीजिए, आपका जो भी नंबर आप यहाँ रखेंगे वो सेम नंबर यहाँ पे आ जाएगा। तो एक्चुअली one से मल्टीप्लाई करने पे इस नंबर पे तो कुछ फ़र्क ही नहीं पड़ रहा है। जैसे मान लेते हैं हम यहाँ पे रख देते हैं कुछ 4.2, 4.2 रख दिए तो 4.2 टाइम्स one भी 4.2 ही हो जाएगा। कुछ फ़र्क ही नहीं पड़ा, ना ही 65 पे ना ही 4.2 पे, किसी भी नंबर पे। तो एक्चुअली इस ऑपरेशन से इस नंबर पे कोई चेंज ही नहीं आता है, वो सेम रह जाता है। तो इसीलिए हम लोग one को, इस one को हम लोग मल्टीप्लिकेटिव identity बोलते हैं। मल्टीप्लिकेटिव, मल्टीप्लिकेटिव, आई होप मेरा स्पेलिंग सही हो, identity, identity, मल्टीप्लिकेटिव identity बोलते हैं, क्योंकि आप one को किसी भी नंबर से मल्टीप्लाई कर दीजिए वो नंबर सेम हो जाएगा। और ऐसा नहीं कि ये सिर्फ एक नंबर के लिए वैलिड है, ये किसी भी नंबर के लिए आप कर सकते हैं।